Everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग kiran publication का प्रैक्टिस सेट नंबर फोर करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाती रहूँ। तो चलिए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे। Bihar के सर्वाधिक क्षेत्र वाले तीन जिले घटते क्रम में बताइए। तो तीन ऐसा जिला का नाम बताना है जो कि घटते क्रम में हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। हम लोग का सबसे बड़ा जिला क्या है Bihar का? पश्चिम चंपारण, उसके बाद गया, उसके बाद पूर्वी चंपारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number two. Next question number forty two देखते हैं। कितने राज्यों संघ राज्य क्षेत्रों में एक राष्ट्र एक राशन कार्ड लागू की गई है? तो कितने राज्यों संघ राज्य क्षेत्र में एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना लागू किया गया है? हम लोग ऑप्शन देखते हैं तो हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए थर्टी टू, यानी बत्तीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना लागू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखते हैं। ऋग्वेद दस सौ अट्ठाईस सूक्तों का एक एक संग्रह है जो डैश मंडलों में विभाजित है। तो ऋग्वेद है जो एक हजार अट्ठाईस सूक्तों का संग्रह है और वो कितनों मंडलों में विभाजित है? तो ये दस मंडल में विभाजित है। Bihar का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? कौन ऐसा जिला है Bihar का जहाँ की सबसे ज़्यादा जनघनत्व है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शिवहर। शिवहर में क्या है? सबसे ज़्यादा जनघनत्व वाला जिला है और सबसे छोटा जिला भी हम लोग का क्या है? शिवहर ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं। दिल्ली के किस सुल्तान ने एक पृथक कृषि विभाग की स्थापना की एवं फसल चक्र की योजना बनाई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three, Muhammad bin Tughlaq. उन्होंने एक किसान के लिए पृथक कृषि विभाग की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देखते हैं। भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा यानी टोकन करेंसी का प्रचलन किया था। किसने किया था टोकन करेंसी का प्रचलन? मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three, Muhammad bin Tughlaq. Next question number forty seven देखते हैं। किस मुस्लिम राजा ने मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार कार्यान्वित किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ऐसा मुस्लिम राजा था जो मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार कार्यान्वित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखते हैं।
नीचे सूचीबद्ध खाद्य पदार्थों में से विटामिन सी का सबसे समृद्ध स्रोत कौन सा है? तो कौन नीचे दिया गया है ऑप्शन, उसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी किसमें मिलेगा? तो साइट्रस फल में मिलेगा, यानी कि खट्टे फल है उसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी मिलेगा। तो हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा option number two. Next question number forty nine देखते हैं। भारत में आम के उत्पादन में बिहार का कौन सा स्थान है? तो बिहार का स्थान कौन सा है? पांचवा। आम के उत्पादन में बिहार का उत्पादन में पांचवा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखते हैं। एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम एम आर टी पी निम्न में से किस वर्ष प्रभावी हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, पहले हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइनटीन सेवेंटी। महाराष्ट्र में प्रथम महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? तो प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? M D Ranade. Option number two हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा M G Ranade. Next question number fifty two पर चलते हैं। भारतीय स्वतंत्रता के लिए फांसी पाने वाले प्रथम रिकॉर्डेड मुस्लिम का नाम बताइए। तो स्वतंत्रता के लिए पहला मुस्लिम कौन था जिन्हें फांसी दिया गया था और उनका जो नाम है वो भी रिकॉर्डेड है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Ashfaq Ullah Khan. Option number third इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री पर चलते हैं। निम्नलिखित क्रांतिकारी में से कौन काकोरी षड्यंत्र केस से जुड़ा नहीं है? तो इसमें जो है भगत सिंह है जो काकोरी षड्यंत्र केस से जुड़ा हुआ नहीं है। वो किससे थे? चोरा चोरी कांड से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54 देखते हैं। वह प्रांत कौन सा था जहां 1937 के आम चुनाव के पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1937 में जब आम चुनाव के पश्चात है जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई थी, उस टाइम वो उड़ीसा और बंगाल दोनों जगह विजयी थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number four. Next question number 55 देखते हैं। वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में आज़ाद हिंद फौज मुकदमे की पैरवी दिल्ली के लाल किले में निम्नलिखित में से किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three Sardar Vallabh Bhai Patel ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं। वह व्यक्ति जिसने 4 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली की जामा मस्जिद में प्रवचन मंच से हिंदू मुस्लिम एकता का भाषण दिया था, वे थे।
तो किसने दिया था? स्वामी श्रद्धानंद ने। ऑप्शन नंबर थर्ड हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57 देखते हैं। ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले किसने दिया था? तो ब्रिटिश वस्तु का सुझाव, बहिष्कार का सुझाव है जो सबसे पहले कृष्ण कुमार मित्र ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं। अलीपुर बम कांड में अरविंद घोष का बचाव किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, एक से अधिक, क्योंकि इसमें सी आर दास और मोतीलाल नेहरू दोनों थे, इसलिए हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four. Next question number 59 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक बिहार की अर्थव्यवस्था के मामले में सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, इसमें भी हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी पर चलते हैं। असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार के किसानों की अगुवाई की। तो असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार के किसानों को अगुवाई का किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, स्वामी विद्यानंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61 देखते हैं। ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को जो उपाधि दी थी और जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था वह था, तो वह कौन सा उपाधि था? केसरे हिंद की उपाधि। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 62 है, भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संशोधन प्रावधान है। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन क्या है? पंचायत चुनावों को आदेशात्मक तथा लोकसभा एवं विधानसभा चुनावों के समकक्ष बनाने का। तो इसका option number third right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 पर चलते हैं। निम्न में से सही सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर क्या है हम लोग का? उदयपुर वन अभ्यारण्य चंपारण। उदयपुर वन अभ्यारण्य चंपारण है जो कहाँ है? तो ये है पश्चिम चंपारण में। पंत वन प्राणी अभ्यारण्य ये कहाँ है? नालंदा में। कैमूर अभ्यारण्य कहाँ है? रोहतास में। तो हम लोग का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैमूर अभ्यारण्य जो कि रोहतास में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64 देखते हैं। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था। तो संविधान, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 65 देखते हैं। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान स्थित है? तो पर्यावरण अभियांत्रिक संस्थान है जो कहाँ स्थित है? नागपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66 देखते हैं। मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया जाता है। मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67 देखते हैं। निम्नलिखित फसलों में कौन एक भारत के प्रमुख खाद्यान्न है? तो भारत के एक प्रमुख खाद्यान्न कौन है? चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68 देखते हैं। भारत के दालों का सबसे बड़ा उत्पादक है। बिहार भारत में है जो सबसे ज़्यादा दाल कहाँ उत्पादन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three, Madhya Pradesh. Next question number 69 देखते हैं। देश का आधे से अधिक उत्पादन चावल जिन चार राज्यों से प्राप्त होता है वो हैं पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पर क्या है, जो देश का आधे से ज़्यादा अधिक चावल का उत्पादन होता है पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब और आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी देखते हैं। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन से अत्यधिक प्रभावित है? तो कौन सा क्षेत्र है जो मृदा अपरदन से ज़्यादा प्रभावित है? चंबल घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 71 देखते हैं। रेणुका दक्षिण भारत में रहती है, उसकी माता घर की प्रधान है, ऐसे परिवार को कहते हैं। ऐसे परिवार को क्या कहते हैं? मातृ प्रधान घर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72 देखते हैं। एक खाद्य पदार्थ पर यदि कॉपर सल्फेट की कुछ बूंद डालने पर उसका रंग बैगनी हो जाता है तब उसमें है, तो अगर उसका कलर बैगनी हो जाएगा तो उसमें क्या होगा? बसा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73 देखते हैं। विटामिन डी पाने के लिए निम्नलिखित किसकी आवश्यकता है? तो विटामिन डी हम लोग को किस चीज़ से मिलेगा? सूर्य के प्रकाश से मिलेगा, दूध से मिलेगा, मछली के तेल से, यानी ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 74 देखते हैं। बरगद वृक्ष की जड़ें जमीन के आंवला अलावा हवा में भी उगती है, उनको डैश कहते हैं। तो उनको क्या कहते हैं? ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अवस्तंभ जड़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75 देखते हैं। काले की स्थिति में फूल की रक्षा पौधों का कौन सा भाग करता है? तो कौन सा भाग करता है?
बाह्य दल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं। वे जीव जो पौधों से उत्पन्न हुए पदार्थ हो तथा जानवरों के मांस को भी खाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? सर्वाहारी जीव। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77 देखते हैं। टमाटर पौधों का कौन सा भाग खाते हैं? तो टमाटर पौधे का हम लोग कौन सा भाग खाते हैं? फल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं। स्वर्ण चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? किसके विकास से है? राजमार्ग के विकास से है। समुद्र स्वर्ण चतुर्भुज परियोजना का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79 देखते हैं। यदि चंद्रमा की सतह से एक सैल पृथ्वी पर लाया गया तो इसके भार में परिवर्तन होगा, परंतु द्रव्यमान में नहीं। यानी कि कोई भी चीज़ हम लोग अगर वहाँ चंद्रमा से उठा के पृथ्वी पर ला रहे हैं तो उसका क्या होगा? भार में परिवर्तन होगा, लेकिन द्रव्यमान सेम रहेगा। सूर्य के न्यूक्लियर ईंधन होता है, तो सूर्य में न्यूक्लियर ईंधन होता है किस कारण से? हाइड्रोजन के कारण से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी बिल पर अपनी स्वीकृति रोक सकते हैं? तो किस बिल के द्वारा अपनी स्वीकृति को रोक सकते हैं? अनुच्छेद 111 के तहत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 3। Next question number 82 देखते हैं। अति गहरी महासागरीय द्रोणी जिसमें पाई जाती है वह है प्रशांत महासागर। राइट आंसर हो जाएगा प्रशांत महासागर। विश्व की सबसे गहरी झील है, विश्व की सबसे गहरी गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील, जो कि विश्व की सबसे गहरी झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं। भारत में संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है, किसके द्वारा की जाती है? लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं है? चंपारण आंदोलन से कौन है जो संबंधित नहीं है? तो यहाँ पर क्या होगा? राजेंद्र प्रसाद भी थे, अनुग्रह नारायण सिंह भी थे, जय ना, प्रकाश नारायण नहीं थे। तो राइट आंसर हो जाएगा Jayaprakash Narayan. Next question number 86 देखते हैं। संविधान ने दिया गया आमुख, संविधान में दिया गया आमुख क्या है? संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number third. Next question number 87 देखते हैं। निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित है? तो कौन सा है जो सही सुमेलित है?
नागरिकता, नागरिकता किस में है? संविधान का भाग दो में, ये हम लोग का गलत है। मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार किस में है? भाग तीन में। और राज्य के बारे में किस में दिया गया है? संविधान छः में। तो हम लोग का option number third correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं। कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 89 देखते हैं। संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90 देखते हैं। भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अनुच्छेद दो सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं। भारत के सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला प्रदेश है। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला प्रदेश कौन सा है? उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third Uttar Pradesh. Next question number 92 देखते हैं। भारत में छिपी हुई बेरोजगारी का मुख्य लक्षण है मुख्यतः प्राथमिक क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93 देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है? एपीकल्चर, एपीकल्चर किसे कहते हैं हम लोग? मधुमक्खी पालन को। फिर सेरीकल्चर हम लोग किसे कहते हैं? सिल्क वर्म को। और पिस्सीकल्चर कहते हैं हम लोग लाख की कीर को नहीं, ये किसको कहते हैं? मत्स्य पालन को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three. Next question number 94 देखते हैं। निम्नलिखित उद्योगों में से भारत में सबसे प्राचीन उद्योग कौन है? तो भारत में सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र का उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 95 देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण में के समय भोजन पत्तों में इन रूप से संचित होता है। तो भोजन है जो पत्तों में किस रूप में संचित होता है? क्लोरोफिल के कारण। पुष्प के खिले खिलने का सही क्रम है। तो पुष्प के खिलने का सही क्रम क्या है? पहले कली होता है, फिर अधखिला पुष्प होता है, फिर पुष्प होता है और उसके बाद हम लोग का फल होता है। रक्त के जमने में इस विटामिन का योगदान होता है। तो रक्त के जमने में विटामिन के का योगदान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं। जैम, जेली, जूस इत्यादि को लंबे समय तक संरक्षित करने के लिए उसमें डाला जाता है। तो लंबे समय तक उसको संरक्षित करने के लिए उसमें सोडियम मेटा बाइसल्फेट डाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 99 देखते हैं।
किसान एक किसना एक किसान है, इसलिए उसे अत्यधिक शारीरिक परिश्रम करना पड़ता है। निम्नलिखित कौन से खाद्य पदार्थ उसे काम करने के लिए ऊर्जा प्रदान कर सकते हैं? तो चलते हैं हम लोग ऑप्शन पर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, चालू आ, चावल, आलू, चीनी, घी, ये सब है जो क्या है काम करने के लिए एनर्जी प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट, श्री कृष्णकांत शर्मा एक कार्यरत वकील है। वो दफ्तर तथा घर दोनों में से अपने कमरे में रहकर काम करते हैं। उनके पास सैर करने तथा व्यायाम करने का कोई समय नहीं है। उन्हें निम्नलिखित में से कौन सा रोग होने की आशंका है? तो उन्हें कौन से रोग होने की आशंका है? मधुमेह। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 101 देखते हैं। बिजली की खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है? तो बिजली के खपत का बिल किसके मापन पे आधारित होता है? वोल्टेज और ओम, यानी ऑप्शन नंबर हम लोग का बी और सी सही है, तो हम लोग का option number three correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 102 देखते हैं। भारत की राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने वाली संस्था है। तो भारत, भारत की राष्ट्रीय आय लगा, का अनुमान लगाने वाली संस्था है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 103 चलते हैं। गाड़ियों को टायर में हवा भरी जाती है क्योंकि ये है जो क्या है अधिक समप्रिय है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 104 चलते हैं। लोहे की गेंद जिसका पृथ्वी का भार पर भार होगा 10 ग्राम का, तो अंतरिक्ष पर उसका भार क्या हो जाएगा? शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 105 पर चलते हैं। यानी निम्न प्रकार से चलती है अनुदैर्ध्य तरंगों की तरह। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 106 देखते हैं। सूची 1 का सूची 2 से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। तो तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑंगस्ट्रॉम। ऊर्जा, ऊर्जा का क्या होता है? जूल। ध्वनि की तो तीव्रता क्या होता है? डेसिमल। और आवृत्ति का हर्ट्ज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 1। Next question number 107 देखते हैं। हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है वो है नाइट्रोजन। हवा में कौन से गैस की मात्रा सबसे ज़्यादा अधिक है? नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 108 देखते हैं। माचिस बनाने में निम्न मुख्य वस्तुओं में से किसका प्रयोग होता है? तो माचिस बनाने में फास्फोरस का यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 109 देखते हैं। निम्नलिखित में, निम्नलिखित में कौन एक अणु परमाणु कण नहीं है?
तो कौन सा हो जाएगा? ड्यूट्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 110 देखते हैं। प्रदूषकों को उसके दीर्घकालीन प्रभाव के साथ दिए गए कूट की सहायता से सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पहला क्या है हम लोग का? कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये किससे है? लीवर और किडनी को क्षति पहुंचाता है। नाइट्रोजन है जो कैंसर को, धूल कण है जो श्वास संबंधी रोग को, सीसा है जो केंद्रीय नर्वस मिट्टी को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि ये चारों है जो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पर चल, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 110 पर चलते हैं। रेडियो डेटिंग एक प्रक्रिया है जिसमें मापा जाता है चट्टानों की उम्र। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 112 देखते हैं। हृदय कब आराम करता है? हृदय कब आराम करता है? दो धड़कनों के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 103 पर चलते हैं। किसी परमाणु नाभिक का आइटो आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 114 पर। सूची एक को दो से मिलाना है। सूची सूची वन में स्टेथोस्कोप जो कि क्या करता है? हृदय की ध्वनि को सुनने के लिए होता है। स्फिनोमैनोमीटर ये रक्तचाप को मापने के लिए होता है। कैरेटोमीटर ये सोने की शुद्धता को मापता है और लैक्सोमीटर है जो प्रकाश की तीव्रता को मापता है। तो इसका देखते हैं हम लोग का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third. Next question number 115 देखते हैं। रडार का प्रयोग किया जाता है। तो रडार का प्रयोग किया जाता है रेडियो तरंग द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति और स्थिति ज्ञात करने के लिए। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 116 देखते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बावन डैम से संबंधित है। तो तीन सौ बावन है जो किस चीज से संबंधित है? राष्ट्रीय आपातकाल से। विश्व में सात नए अजूबे हैं। चीचेन इट्जा सम्मिलित किया गया है। यह कहाँ स्थित है? ये स्थित कहाँ है? मैक्सिको में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 118 देखते हैं। निम्न में से कौन सा भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बिरासी का घटक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा विधान परिषद का सभापति और उपसभापति। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 119 देखते हैं। सांची के स्तूप में निम्नलिखित में से कौन सा प्रतीक चिन्ह सारनाथ एवं बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को वर्णित करता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू चक्र को। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1955 में ग्राम और लघु उद्योग समिति, जिसे डैश भी कहा जाता है, ने ग्रामीण विकास को बढ़ावा देने के लिए लघु उद्योगों के उद्योग की संभावना पर ध्यान दिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कवे समिति। Thanks for watching.